यह वाइन सिस्यां है जिसमें बहुत ज्यादा पिंक कलर की फिलावरिंग होती है अब मैं इसको बहुत लोगों ने मेरे से मांग है तो मैं उनको दे नहीं सकती क्यों कि मेरे पास एक ही वाइन है पर अब की बार मैंनी यह सोचा कि इस वाइन से मैं काफी सारी प्लांट प्यार करूं उनकी कटिंग करने के बाद और कुछ को मैं यह वाइन प्यार करने के बाद भीजूंगे च्छे या साथ इंच की हम कटिंग काट लेंगे यह गुलाब की वाइन की कटिंग है और मैं अपने कई वीवर्स के यहां भीजूंगी एक अमरिसर से है मेरे और एमदाबाद और दिल्ली कई मेरे वीवर हमें जुन भेजें और मैं इसको ग्रोव भी करूँगी पहले भी मैंने इसको ग्रोव किया था उसका रिजल्ट बहुत अच्छा निकला अब मैं अपने अपने वीवर्स के लिए यह ग्रोव करूँगी यह कटिंग का मेरे को ध्यान है कि अब यह नीचे वाला साइड है और यह उपर वाली साइड है बट जब मैं किसी काम में उलज जाओंगी मैं खुद ही भूल जाओंगी कि यह कौन सी साइड है इसके लिए मैं यह नेल पॉलिश लगाके एक तो इसका मोस्टराइज नहीं उड़ेगा दूसरा यह एक निशान लगा रहेगा कि यह उपर वाली साइड हमारी कटिंग की है इसी तरह से मैं सभी कटिंग पे उपर वाली साइड पे नेल पॉलिश लगा दूँगी कि वीवर्स को मैं यह कटिंग भेजूंगी उनको कुछ पे मैं शैहद लगाके ऐसे शैह से डिप कर दूँगी और कुछ साइम के लिए मैं शैहद में रख भी दूँगी इन कटिंग को और थोड़ी-थोड़ी मिट्टी लगाके मैं कोरियर करूंगी और कुछ पे मैं आप कि रूटिंग हार्मोन लगाके और यहां पे मैरी सॉयल त्यार कि हुई है थोड़ा सा मैंने इसमें कंपोस्ट डाला है बाकी मेरी यह साध्धी सॉयल है इसमें इसको लगाके मैं पैक करूंगी मेरे वीवर्स के लिए और कुछ कटिंग मैं अपनी यहां ग्रोय करूंगी इसको मैं थोड़ी सी सोईल में लगा के तरह से मैं काफी सारी कटिंग तियार कर लूँगी जो मैंने अपने वीवर्स को भीज ली है और कुछ कटिंग मैं अपनी इस सोईल में लगा दूँगी इसमें मैंने क्या किया है आम सादा सोईल लिया और उसमें थोड़ा सा मैंने कंपोस्ट डाला है उसको मैं थोड़ी सी कटिंग को मैं ये शेहद हनी में लिगोकर लगाऊंगी और कुछ को मैं रूटिंग हार्मोन के साथ लगाऊंगी आप जो भी कटिंग लगाते हैं उसको धाई या तीन इंच के करीब आप सोईल में दबा दें और कटिंग को जितना ज्यादा हो सकता आप दबा दें बिल्कुल भी एर हमारी कहीं से भीना निकल मूपाए बस इस चीज़ का कटिंग लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान दोएंगी आप किसी टूल की साइटा से आप होल जरूर कर लें इसका मतलब यह है कि हमारी जो कटिंग के टीशू हैं वह मस्ट पूटे और कटिंग को अच्छी तरह से दबा दें कि अच्छा है कि वैसे हमारे कटिंग को मॉस्टराइज चाहिए अब मोसम में है मॉस्टराइज पर फिर भी मैं इस पे अपनी सेफ्टी के लिए ताकि हमारी मेरी टेहनी ज्यादा ग्रोव हो यह पोला तीन लगा दूंगी ताकि इस इनका मॉस्टराइज बना रहे में शुराख भी करना इसे सुराख करके एक जगा पर रख दूंगी और इस ऩॉप च्या वाए पाले प्लेस पर रखे जुए हमारा यह और कई तरह के भलम भी मैं उनको भीज़ूगी वो सबी मैं पैकिंग अब करने वाली हूँ उनके लिए वो मैं मेरी वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक वे शेयर करें और मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें ठैंक्स